Nagpur में 4 अक्टूबर से महानगर पालिका की सीमा में आने वाले सभी स्कूल शुरू करने के लिए मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने अनुमति दी है। साथ ही शिक्षक और गैर शैक्षणिक कर्मचारियों का टीकाकरण अनिवार्य रूप से किए जाने के निर्देश भी दिए। लेकिन राज्य के शालेय शिक्षा व क्रीड़ा विभाग ने स्पष्ट कहा है कि शिक्षक व गैर शैक्षणिक कार्यों में लगे कर्मचारियों का टीकाकरण अनिवार्य नहीं है और इस संबंध में कोई आदेश भी जारी नहीं किए गए हैं।
खास बात यह, चार अक्टूबर से स्कूल शुरू करने के लिए सरकार ने शिक्षा विभाग की समीक्षा की तो 1500 से अधिक शिक्षकों द्वारा टीकाकरण नहीं किए जाने की बात सामने आई। जिले में प्राथमिक शाला के 8508 शिक्षक व गैर शैक्षणिक कर्मचारी है। माध्यमिक में 6625 व उच्च माध्यमिक में पाँच शिक्षक व शिक्षकेतर कर्मचारी कार्यरत है। आयुक्त ने कहा है कि जिन शिक्षकों का टीकाकरण नहीं की Nagpur जिले के डेढ़ हजार से अधिक शिक्षकों ने कोविड टीकाकरण अभी भी नहीं किया है किया गया है, उनकी जानकारी एकत्रित कर मुख्याध्यापक टीकाकरण के लिए स्वास्थ्य अधिकारी मनपा से संपर्क कर मुहिम चलाए। जिन शिक्षकों ने टीका लगवाने से इनकार कर दिया, ऐसे शिक्षकों पर क्या कार्रवाई हो रही है, ये देखना जरूरी है। इन्हीं शिक्षकों में से एक हेमंत गांजरे ने सूचना के अधिकार के तहत टीकाकरण अनिवार्य है क्या, इस संदर्भ में राज्य शालेय शिक्षा विभाग से जानकारी मांगी है। विभाग ने जानकारी देते हुए कहा कि टीकाकरण अनिवार्य किए जाने के संबंध में कोई आदेश जारी नहीं किया है। विभाग ने ये सवाल भी किया कि सरकार यदि टीकाकरण अनिवार्य नहीं कर रही है तो आयुक्त द्वारा इसे अनिवार्य क्यों किया जा रहा है।